चलना हम पूरा डर लग रहा है, चालू कर भाई। अपना ये workshop बाहर से क्या शानदार लग रहा है। ये गाड़ी है एक्टिवा फाइव जी, न्यू ही गाड़ी है, I think एक दो साल हुआ होगा गाड़ी को, और इसका इंजन सीज हो चुका है, देख सकते हो यहाँ पे है ना पिस्टन लगता है। Hello guys, welcome back to G J twenty seven biker. तो आज फाइनली जो अपना workshop था उसका काम चल रहा है। तो अभी अपने जो अपने workshop है तो अभी आपको दिखाते हैं अपने workshop पे क्या क्या काम हो रहा है। तो एक जो गाड़ी आई है वो एक्सीडेंटल है, एक जो गाड़ी है एक्टिवा उसका इंजन सीज हो गया था, तो वो ये भी रिपेयरिंग चल रहा है, तो उसके बारे में आपको बताता हूँ मैं। तो अपनी दिवाली पे जो बाइक आने वाली है वो आप गेस करके बता सकते हो कि भाई कौन सी गाड़ी होगी, बेनेली या फिर थोड़ा उसके ऊपर के लेवल की। सिक्स हंड्रेड या एट हंड्रेड में अपने एंट्री करने ही वाले हैं बिटवीन इंजन से। और जहाँ पे मैं रहता हूँ नारोल में, वहाँ पे बवाल मचाएंगे भाई, कंफर्म है। डेट मैं आपको कंफर्म नहीं बता सकता क्योंकि, लेकिन बाइक तो कंफर्म है ही भाई। जी आठ सौ नहीं नहीं बेनेली या फिर जी आठ सौ बता दिए, दोनों में से एक गाड़ी तो होने वाली है। इंजन का काम चल रहा है, ये एक्टिवा का इंजन है तो भाई पूरा खोल डाला, और ये आपको एक्टिवा की हालत दिखा देते हैं। ये एक्टिवा का पीछे का पोर्शन सारा खोल दिया हमने, देख सकते हो। ये इंजन के पार्ट्स एंड कुछ पार्ट्स इसके अंदर है और कुछ पार्ट्स इस बैग के अंदर है, देख सकते हो। ये इंजन की साफ सफाई चल रही है अभी। और ये कौन सी गाड़ी का इंजन है आपको बता देता हूँ। ये गाड़ी है एक्टिवा फाइव जी, न्यू ही गाड़ी है, I think एक दो साल हुआ होगा गाड़ी को, और इसका इंजन सीज हो चुका है, देख सकते हो। यहाँ पे है ना पिस्टन लगता है, ये पूरा वर्किंग करता है, अंदर कुछ भी नहीं है, सारा सामान इधर साफ हो रहा है, देख सकते हो। ये पेट्रोल से एंड यहाँ पे सारा सामान पड़ा हुआ है, देख सकते हो। स्माइल स्माइल भाई इंजन पूरा एकदम क्लीन कर रहे हैं एकदम, देख सकते हो भाई। कितना छोटा इंजन है, बट लगेगा तो बनेगा तो पूरा आपको दिखाऊंगा कि कितना बड़ा इंजन होता है सिक्स फाइव जी में। तो भाई ऑयल का ध्यान नहीं रखोगे तो आपकी गाड़ी का भी ऐसा ही हाल होने वाला है, पूरा इंजन खोलना पड़ेगा एंड फिर आपके ऊपर पता है क्या खर्चा होगा फिर इंजन रिपेयर करने का, आप जानो। बट इंजन में प्रॉपर ऑयल रखा करो, जितने किलोमीटर पे ऑयल चेंज करवाना होता है उस पर करवाया करो, वरना नहीं करवाओगे तो फिर से खर्चा होने वाला ही है। भाई कोई भी गाड़ी में अगर ऑयल का ध्यान नहीं रखोगे इंजन ऑयल का, तो वो डैमेज होने वाला है। अगर बिना ऑयल के किसी को आप घुमाओगे खींचोगे, उसका इंजन में इतना असर पड़ेगा ना भाई, वो इंजन है ना सफ़ेद धुआं फेंकना स्टार्ट कर देगा। तो प्रॉपरली दो हज़ार किलोमीटर पे हर गाड़ी का, यानी टू व्हीलर सेगमेंट की बात कर रहा हूँ, फोर व्हीलर की, दो हज़ार किलोमीटर पे हर बाइक या टू व्हीलर सेगमेंट की जो भी व्हीकल है टू व्हीलर में ऑयल चेंज करना कंपलसरी है। अगर उससे आप ज़्यादा चलाओगे तो फिर उसका इफेक्ट पड़ेगा आपके इंजन में, पिस्टन पे। पिस्टन पे होगा तो फिर पूरा इंजन पूरा सीज हो जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा तो फिर वो रिपेयर करना रिपेयर करवाना पड़ेगा। उससे पहले कि आप इतना ध्यान रखो वो गाड़ी का, ताकि वो इंजन खोलने की भी नौबत ही ना आए। तो फाइनली अभी हम आए अपने workshop पे जिसका काम चल रहा था। एंड आप सभी को दिखाता हूँ क्या क्या काम हुआ अभी तक। स्टार्टिंग करता हूँ अपने वॉशिंग एरिया से। तो वॉशिंग एरिया में क्या अभी तो बहुत जोरदार लग रहा है, पेंट वेंट हो गया, जो होना था सारा काम, जो वॉल का एंड पेंट का एंड पी ओ पी का सब कुछ हो गया। वायरिंग का काम भी आज हो गया फाइनली। तो ये पीछे का शटर है, यहाँ से आप ओपन करेंगे तो पीछे वाली गली से निकल जाएगा। एंड ये जो लास्ट ब्लॉग में बताया था कि क्या चीज़ है, और ये देख सकते हो ये पूरा यहाँ से क्लोज हो जाएगा। एंड यहाँ से वॉशिंग जो करना है वो सब कुछ हो जाएगा। चूहा निकल के गया भाई। एंड देख सकते हो ये भी पेंट हो चुका है अपनी रैम पे भी, बस इनको उस साइड करना है एंड पूरा सेट करना है। यहाँ पे पूरा प्रॉपर ये सेट होंगे क्रॉस में। एंड ये अपनी ऑफिस देख सकते हो, सारा वायरिंग का काम हो चुका है, बस इनको सेट करना बाकी है। देख सकते हो पूरी वॉल भी कंप्लीट हो गया। एंड ये जो मशीनें पड़ी है पूरा कम, जब कुछ कंप्लीट होगा फिर इनका काम होगा। एंड ये वाला टूल वाला आप देख सकते हो, बाहर से देखिए कितना बड़ा workshop है अपना। बस ये दशहरे को इसकी ओपनिंग है, तो टाइम टेबल यानी जो टाइमिंग होगा वो आप सभी को बता दूंगा। एंड ये लाइट देखिए अभी तो ये लटक रही है सारी, फैन अभी तो पंखे भी लगने बाकी है। एंड ये वायरिंग अभी खुली पड़ी है, बट कोई ना, ये भी काम हो जाएगा। एंड बाहर से आपको चेक करवाता हूँ कि मेन हाईवे आता है नारोल से असलाली। ए ये वाली बंद क्यों करी, इसको चालू करना, उधर से चालू तो कर, चलना।
मैंने कहा बंद की, अबे मुझे नहीं पता, डर लगा, डर लगा।
क्या पूरा डर लग रहा है, चालू कर, स्विच होगी स्विच। हाँ हो गई हो गई हो गई हो गई हो गई। भाई अपना ये workshop बाहर से क्या शानदार लग रहा है। एंड ये फोकस बहुत जोरदार दे रहा है। इसमें टाइमिंग सेट करा हुआ है कि मॉर्निंग होते ही ये अपने आप बंद हो जाएगा एंड नाइट होते ही ये ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पे बहुत सारा कचरा है, लेकिन ये जब कुछ कम सब कुछ कंप्लीट होगा तो यहाँ से गाड़ी भी हट जाएगी। पास में फोर व्हीलर का workshop है। तो बस यही दिखाना था आपको कि अपना workshop अभी जोरों जोरों शोरों से काम चालू है workshop का। बस ये धनतेरस को इसकी ओपनिंग है, दशहरे को, सॉरी दशहरे को।
देख सकते हो। अभी ये काम स्टार्ट होगा ना भाई, जब कंप्लीट होगा तो आपको दिखाऊंगा क्या जोरदार लगता है। अभी इसमें यहाँ पे वॉलपेपर एंड सारे टूल किट और जो टूल टेबल आने वाली है वो सब कुछ फिटिंग करने भी बाकी है। तो जब अपना workshop रेडी होगा तो आप सभी को बताएंगे क्या जोरदार लग रहा है। I think एक हफ्ता और जैसा लगेगा, बट कंप्लीट होगा तो बहुत शानदार लगेगा। तो मिलते हैं हम अपने workshop पे, क्या काम चल रहा है वहाँ पे वो भी चेक करवाता हूँ। तो अपना इसका इंजन का काम भी कंप्लीट हो गया एंड फिट भी हो गया। और अभी ये फाइव जी है, सिक्स जी है ना, सिक्स जी का भी एक्सीडेंटल था तो इसमें अभी काम चल रहा है। क्या करना है, काम भी कंप्लीट हो गया, वो गाड़ी भी अभी फिटिंग हो जाएगी, इंजन तो कंप्लीट हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।